दोस्तो आज हम इस सर्कुट को बनाना सिखेंगे ये एक wireless mobile charger सर्कुट है तो चलिए सुरू करते हैं और इस सर्कुट को बनाना सीख लेते हैं दोस्तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक 28 AWG copper wire का एक टुक्रा उसके बाद इस copper wire के टुक्रे को हम एक plastic pipe के उपर टोटाल 24 बार ऐसे टार्न कर देंगे अब हम लेंगे एक IRF Z44N MOSFET एक heat sink और एक 1K resistor उसके बाद इस MOSFET को हम इस heat sink के साथ ऐसे लगा देंगे लगाने के बाद इस 1K resistor को हम इस MOSFET के gate pin के साथ ऐसे सोडा कर देंगे अब हम कोईल के इस star को इस 1K resistor के इस pin के साथ और कोईल के इस star को हम इस MOSFET के drain pin के साथ ऐसे सोडा कर देंगे अब हम लेंगे एक red color का LED bulb और एक 560 ohm resistor उसके बाद इस LED का positive pin हम कोईल के इस star के साथ ऐसे सोडा कर देंगे उसके बाद इस 560 ohm resistor को हम इस MOSFET के source pin के साथ और इस LED के negative pin के साथ ऐसे सोडा कर देंगे अब हम लेंगे और एक 28 AWG copper wear का एक टुक्रा उसके बाद इस copper wear के टुक्रे को हम एक plastic pipe के उपर टोटाल 25 बार ऐसे टार्न कर देंगे अब हम लेंगे एक bridge rectifier उसके बाद कोईल के इस star को हम rectifier के spin के साथ और कोईल के इस star को हम rectifier के spin के साथ ऐसे सोडा कर देंगे अब हम लेंगे एक 6.2 बोल जिना डायोड उसके बाद इस जिना डायोड का anode pin हम इस rectifier के negative pin के साथ और cathode pin हम इस rectifier के positive pin के साथ ऐसे सोडा कर देंगे अब हम लेंगे एक 100 UF 25 बोल्ट कैपासिटर उसके बाद इस कैपासिटर का negative pin हम इस rectifier के negative pin के साथ और positive pin हम इस rectifier के positive pin के साथ ऐसे सोडा कर देंगे तो दोस्तों ये total circuit तयार हो चुका है तो चलिए अब हम इसे चेक करके देखते हैं कर दोस्तों ये और चुका हम इस अचे को KeнуWest कर दोस्तों इस औरा सखड़ naw फर बेर सबर्म से बजोरे साथ बखेगीं को बाइस क के इस भाइस प्रहे हम इस झाल झाल